ਏਮਜ਼ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੈਂਪਸ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਵਧਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ: ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ All India Institute of Medical Sciences ਵਿਖੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸੈਂਟਰ ਫਾਰ ਏਜਿੰਗ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਣ ਉਪਰੰਤ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਏਮਜ਼ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕੈਂਪਸ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਵਧਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ।
फ्रेंड्स, एम्स पर बढ़ते दबाव को देखते हुए दिल्ली में इसके सभी कैंपसों की क्षमता को बढ़ाया जा रहा है। आज 300 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से बनने वाले नेशनल सेंटर फॉर एजिंग का भी शिलान्यास हुआ है। ये सेंटर 200 बेड्स का होगा। आने वाले दो दो डेढ़ दो वर्षों में इसे पूरा करने का पूरा प्रयास किया जाएगा। यहाँ वरिष्ठ नागरिकों के लिए तमाम सुविधाएं होगी। इसमें वृद्धावस्था विज्ञान अनुसंधान केंद्र भी होगा, जहां वृद्धावस्था से जुड़ी समस्याओं को लेकर रिसर्च की जा सकेगी। इसके अलावा सफदरजंग अस्पताल में भी 1300 करोड़ से अधिक राशि खर्च करके अस्पताल में सुविधाओं को और आधुनिक बनाने का काम हुआ है। इसी के तहत यहां एक इमरजेंसी ब्लॉक पर एक सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक की सेवाओं को देश को समर्पित किया गया है। सिर्फ मेडिकल इमरजेंसी के लिए 500 बेड्स की नई क्षमता के साथ सफदरजंग अस्पताल देश का सबसे बड़ा इमरजेंसी केयर अस्पताल बन जाएगा।